हेलो साथियों, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप सभी लोग? एक बार जल्दी से कनेक्ट हो जाएंगे फटाफट से, फिर आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो गुड आफ्टरनून सभी साथियों को, जल्दी से एक बार फटाफट मेरी आवाज को सुन रहे हैं तो एक बार जल्दी से रिप्लाई कर देंगे और उसके बाद जितनी भी आज की चीजें हैं उसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो देखिएगा, एक छोटा सा सेशन है आप लोगों का, ये 30 मिनट का। तो 30 मिनट में हम मैक्सिमम चीजों को जो है करने वाले हैं यहाँ पर। तो एक बार मेरे सभी साथी मेरे साथ में जल्दी से जुड़ जाएंगे और उसके बाद आज की चीजों को हम क्या करने वाले हैं यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो आ गए हैं सभी लोग। Good morning, good morning, good morning और गुड आफ्टरनून, जो भी गुड आफ्टरनून गुड मॉर्निंग सभी को है। अंजलि दुबे, प्रीति वर्मा, स्वीटी, चुड़ैल की मौसी और वैष्णवी सोनी है, रमन झा है, ठीक है, प्रियंका, सभी लोग आ चुके हैं। फटाफट से एक बार जल्दी से सेशन को देख लीजिएगा। और सेशन को आगे बढ़ाने के साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं कि दोस्तों यहां पर ये आप लोगों का शेड्यूल है जहां पर मैं आप लोगों को पढ़ाता हूं। ये शेड्यूल आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। एक बार फटाफट से आगे बढ़ जाते हैं। दोस्तों ये unacademy पर मेरी क्लास है जो कि आज 2 बजे है, तो 2 बजे वाले टेस्ट को मिस मत करिएगा। 2 बजे बड़ा भयानक टेस्ट आप लोगों का आज होने वाला है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद बात करेंगे दोस्तों आगे चल करके, तो ये आप लोगों का सब्सक्रिप्शन है। अगर अभी आप 12 महीने का सब्सक्राइब करते हैं दोस्तों तो आपको 2 महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिल जाती है। GC10 आप लोगों का कोड है। 1 महीने से लेकर के 24 महीने तक में आप लोगों को के ऊपर प्लान है जो भी आप लोग ले सकते हैं। मेरा जल्दी ही ssc का प्रैक्टिस बैच आप लोगों के साथ में आने वाला है। दोस्तों आगे बढ़ेंगे फटाफट से, तो एक बार जल्दी से हम इसको सेशन को एक बार आप लोग कर दीजिएगा। राम राम जी, शिवम जी, बिक्की प्रसाद, प्रीति वर्मा, शिवांश अवस्थी, ठीक है, गुड आफ्टरनून ऋतिक जी। सेशन को शुरू कर लेते हैं एक बार फटाफट से। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है, आपके सामने क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार निरोधक दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? एंटी करप्शन डे मेरे दोस्तों कब ऑब्जर्व किया जाता है? 9 दिसंबर, 10 दिसंबर, 8 दिसंबर या फिर 7 दिसंबर को? तो यहां पर एक बार जल्दी से बता दीजिएगा। तो दोस्तों आंसर क्या बनेगा आप लोगों का? 9 दिसंबर। 9 दिसंबर को हमारा जो है मेरे दोस्तों भ्रष्टाचार रोधी दिवस मनाया जाता है। और अगर 10 दिसंबर की बात करेंगे तो वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स डे, कौन सा है? वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स डे आप लोगों का जो है ये आपका 10 दिसंबर को मनाया जाता है। 8 दिसंबर, 7 दिसंबर आप लोग बताएंगे, आगे हम इसको डिस्कस करेंगे। इस बार जो 9 दिसंबर है इसको सीबीआई ने मेरे दोस्तों क्या किया था? ऑर्गेनाइज किया था। और अभी जो सीबीआई के हमारे चेयरपर्सन हैं उनका नाम है दोस्तों प्रवीण सिन्हा। क्या नाम है? प्रवीण सिन्हा। अभी हमारी जो सीबीआई है उसके अंतरिम अध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन है 2024 में पेरिस ओलंपिक में कौन सा नृत्य रूप अपना ओलंपिक आगाज करेगा? मतलब इनमें से कौन सा वो डांस है जो 2024 के ओलंपिक्स में पहली बार आप लोगों का शामिल होगा?
आंसर कर दें, एरोबिक्स है, ब्रेक डांस है, पोल डांस है या दोस्तों जैज डांस है। एक बार कर दीजिएगा फटाफट से, ठीक है। तो जल्दी से एक बार बता दो फटाफट से, सारी की सारी चीजें आप लोगों के सामने है, ठीक है। क्या बात है, शानदार। एक मिनट, आपके कमेंट बंद हो गए थे, उनको खोल लेता हूं। आसान सा डांस है, सभी लोगों को मालूम है, जल्दी से बता दीजिएगा फटाफट से, ठीक है। तो यहां पर देखिएगा सबका आ रहा है बी, ब्रेक डांस, बिल्कुल सही है दोस्तों, ब्रेक डांस। अब चूंकि अप्रैल का महीना चल रहा है तो अप्रैल के महीने में याद रखिएगा 29 अप्रैल को आप लोगों का डांस डे आता है, 29 अप्रैल को डांस डे आता है, 30 अप्रैल को जैज डे आता है दोस्तों। 2024 ओलंपिक पेरिस में है और 2028 जो ओलंपिक होगा वो लॉस एंजल्स में होगा, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों फटाफट से, सशस्त्र सेना झंडा दिवस हर साल कब मनाया जाता है? आंसर कर दीजिएगा, 15 जनवरी को, 4 दिसंबर को, 1 फरवरी को या none of the above. Answer करिएगा एक बार फटाफट से कि जो सशस्त्र सेना झंडा दिवस है वह किस तारीख को मनाया जाता है, जल्दी से बताओ फटाफट से एक बार। तो कुछ लोग बी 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 ऑप्शन कह रहे हैं दोस्तों, बी ऑप्शन कैसे, नन ऑफ द अबव, बिल्कुल बहुत बढ़िया। तो ये आएगा नन ऑफ द अबव, सात दिसंबर, सात दिसंबर आंसर बन जाएगा, क्योंकि 15 जनवरी को आर्मी डे है, ठीक है दोस्तों। 4 दिसंबर को आप लोगों का जो है दोस्तों कौन सा डे होता है, नेवी डे होता है, और एक को इंडियन कोस्ट गार्ड, तो एक को क्या होता है, इंडियन कोस्ट गार्ड होता है। ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है। अगले क्वेश्चन पर, किस राज्य की पुलिस ने ऑपरेशन ब्लैकफेस के लिए इंटरपोल के एक सॉफ्टवेयर क्रॉलर हासिल किया है? तो दोस्तों यहां पर मैं आप लोगों से देखिएगा दो तीन चीजें बता दूं कि सॉफ्टवेयर का नाम है क्रॉलर, ये किससे लिया है, इंटरपोल से लिया है। इंटरपोल मतलब आप लोगों का इंटरनेशनल पुलिस, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है, जिसका हेडक्वार्टर दोस्तों लियोन के अंदर है। और अगर हम बात करेंगे तो ऑपरेशन ब्लैक फेस के लिए किसने, मुंबई ने, तो किसने मेरे दोस्तों मतलब महाराष्ट्र ने। आंसर मैंने ही बता दिया आप लोगों को, महाराष्ट्र ने लिया है, ठीक है। तो ये चीज आप लोगों को समझ में आ जानी चाहिए। क्रॉलर एक कैसा सॉफ्टवेयर है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। सिस्टम सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर दो तरह के होते हैं, ये आप लोगों का एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। दोस्तों एक प्रोग्राम है आप लोगों का लेंस द लैंडिंग सॉल्यूशन। ये जो लेंस है इसका मतलब है लैंडिंग सॉल्यूशन। तो लेंस द लैंडिंग सॉल्यूशन इसको शुरू करने वाला कौन है, कौन सा बैंक है? तो दोस्तों पंजाब नेशनल बैंक ने लेंस द लैंडिंग सॉल्यूशन को शुरू किया है। डिजिटल अपनाएँ, ये भी पंजाब नेशनल बैंक का है। और दोस्तों यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया, यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया और ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स, ये दोनों पंजाब नेशनल बैंक में ही मर्ज हुए हैं, जिसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन के पहले सीईओ के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो डब्ल्यू एच ओ जो फाउंडेशन है उसके पहले सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? आंसर करेंगे रणदीप गुलेरिया, बलराम भार्गव, हर्षवर्धन या अनिल सोनी। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, आपके आंसर का वेट करूंगा, एक बार बताइएगा जल्दी से, लाइक वाइक कर दें, एक बार शेयर वेयर कर दें सभी मेरे साथी, ठीक है। तो जल्दी से बताएं फटाफट से दोस्तों। यहां पर आंसर बन रहा है अनिल सोनी। तो दोस्तों अनिल सोनी यहां पर राइट आंसर है आप लोगों का। डब्ल्यू एच ओ जो फाउंडेशन है उसके अनिल सोनी है। रणदीप गुलेरिया एम्स वाले हैं, ये आईसीएमआर वाले हैं, और हर्षवर्धन हमारे मेरे दोस्तों क्या है, हेल्थ मिनिस्टर हैं, मार्क कर लेंगे। चांदनी चौक इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है। किस बैंक ने हाल ही में आई मोबाइल पे ऐप को लॉन्च किया है जो किसी भी बैंक के ग्राहकों को भुगतान और बैंकिंग सेवाएं प्रदान करता है? तो दोस्तों याद रखेंगे जो आप लोगों का आईसीआईसीआई है उसने आप लोगों का आई मोबाइल पे को शुरू किया है। दोस्तों बात करेंगे एचएसबीसी की, तो एचएसबीसी आपका Hong Kong Shanghai bank corporation, इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को मिलेगा लंदन में। कहां पर मिलेगा? लंदन में मिलेगा। दोस्तों आईडीएफसी जो फर्स्ट है आप लोगों का, जो आईडीएफसी फर्स्ट है, इसके जो आप लोगों के एम्बेसडर है वो अमिताभ बच्चन है। अगर पूछा जाएगा तो जरूर बता दीजिएगा। आगे चलते हैं, which nation will host the World Economic Forum 2021? विश्व आर्थिक मंच 2021 की मेजबानी कौन सा राष्ट्र करेगा? तो जल्दी से बता देंगे। इस बार जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है, जो मैंने आप लोगों को सुबह वाले सेशन में भी पढ़ाया था, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 1971 है, कोलंगे स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है दोस्तों। क्लाउड श्वाब जो है इसके दोस्तों क्या है, फाउंडर भी है और अध्यक्ष भी है। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो मीटिंग होने वाली है मई जून में, वो कहां पर होगी? तो वो होगी दोस्तों सिंगापुर के अंदर। ये चीजें आपको याद रखनी। पहले ये स्विट्जरलैंड में हो रही थी, लेकिन बाद में शिफ्ट होकर के कहां पहुंच गई है, सिंगापुर पहुंच गई है। ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। आगे चलते हैं, किस राज्य के दांदूपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके मां बराही देवी धाम कर दिया गया है? आंसर कर दीजिएगा फटाफट से इस क्वेश्चन का। किस राज्य के दांदूपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके मां बराही देवी? ये क्वेश्चन बहुत सेलेक्टेड क्वेश्चन है, आप लोगों को यहां से पेपर में जरूर मिलेगा। 30 मिनट की क्लास है, फटाफट से रिप्लाई कर दो, ज्यादा लंबी क्लास नहीं होगी, ठीक है। चलिए तो दोस्तों यूपी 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 उत्तर प्रदेश, बहुत बढ़िया। उत्तर प्रदेश में कितने इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं? तो उत्तर प्रदेश में आज की डेट में 3 इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं, नाम याद रखेंगे आप लोग। कुशीनगर एयरपोर्ट है, लखनऊ एयरपोर्ट है दोस्तों, और एक आप लोगों का कौन सा एयरपोर्ट है जल्दी से बता दीजिएगा। हमारा जो दोस्तों कौन सा एयरपोर्ट है, इलाहाबाद एयरपोर्ट है, याद रखेंगे इन सब, सॉरी बनारस एयरपोर्ट है। ये 3 आपके एयरपोर्ट हैं, इनको ध्यान रखेंगे, ठीक। आगे बात करेंगे, हाल ही में कौन सा देश अमेरिका के बाद चंद्रमा पर झंडा लगाने वाला दूसरा राष्ट्र बना?
भैया अमेरिका ने लगाया था 1971 में अपोलो मिशन के तहत, ठीक है। अब दूसरा राष्ट्र कौन सा बन गया है जिसने झंडा लगा दिया है चंद्रमा पर, ठीक है। चले गया, जल्दी से बता दिए, जेवर अभी बनेगा, जेवर अभी बना नहीं है तो जेवर अभी बनेगा, ठीक है। तो हाल ही में कौन सा देश अमेरिका के बाद मेरे दोस्तों चंद्रमा पर झंडा लगाने वाला, तो ये है आपका चाइना। पूछ सकते हैं अमेरिका ने कब लगाया था, 1971 अपोलो मिशन था जिसके तहत अमेरिका ने लगाया था, यह भी आपको याद रखना है। उसके बाद दोस्तों यहां पर यूनेस्को के शहरी परिदृश्य शहर कार्यक्रम के तहत किस शहर को यूनेस्को की विश्व विरासत शहरों की सूची में शामिल किया गया है? मतलब जो हमारा यूनेस्को है तो यूनेस्को में मेरे दोस्तों सिटी के तौर पर, जो विरासत सिटी के तौर पर किसको शामिल किया गया है? अगर मैं यूनेस्को की बात करूंगा तो अभी हमारा वर्ल्ड हेरिटेज डे 18 अप्रैल को था। यह क्वेश्चन इस रेस्पेक्ट में काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है। आंसर बनेगा ग्वालियर और ओरछा, दोनों बन जाएंगे, ग्वालियर और ओरछा, ठीक है, ग्वालियर और ओरछा। चलिएगा, ओके दोस्तों आगे चलते हैं फटाफट से। यहां पर BAFTA breakthrough India ambassador, तो यहां पर जल्दी से बता दीजिएगा कि बफ्ता निर्णायक भारत के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राजकुमार राव है, ए आर रहमान है, प्रियंका चोपड़ा है या फिर अनुराग कश्यप है? तो दोस्तों राजकुमार राव तो सिस्का वाले हैं, जो सिस्का के ब्रांड एम्बेसडर हैं, ठीक है, चलिएगा। और दोस्तों यहां पर आप लोगों का क्या है आंसर, सभी का बन रहा है A R Rahman, A R Rahman. दोस्तों ए आर रहमान बनेगा, ये दोनों नहीं है, ये दोनों तो कांस जो फिल्म महोत्सव हुआ था उसमें थे एम्बेसडर। ए आर रहमान वफ्ता वफ्ता आंख मेरी लड़ी है, तो वो ए आर रहमान है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिएगा दोस्तों यहां पर है किस केंद्रीय मंत्रालय ने राष्ट्रीय पुलिस रैंकिंग को जारी किया है? तो राष्ट्रीय पुलिस रैंकिंग को जारी किसने किया है, जिसमें मणिपुर का मेरे दोस्तों क्या था, नंबर वन पुलिस स्टेशन था। डिफेंस मिनिस्ट्री ने या फिर कानून न्याय मंत्रालय ने, गृह मंत्रालय ने या नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने? आंसर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिएगा जल्दी से बता दीजिएगा फटाफट से। हाँ जी, सिरसा राजकुमार राव है, बहुत बढ़िया। तो यहां पर दोस्तों बिल्कुल सभी का आंसर ठीक आ रहा है। होम अफेयर्स, गृह मंत्रालय। आज रात को 10 बजे मैराथन क्लास है, याद रखेंगे, ठीक है। आज रात को 10 बजे मैराथन क्लास है। दोस्तों जफरुल्ला जमाली का निधन हो गया, वह किस राष्ट्र के प्रधानमंत्री थे? तो जफरुल्ला जमाली का निधन हो गया, वह किस राष्ट्र के मेरे दोस्तों प्रधानमंत्री थे? जल्दी से फटाफट से, ठीक है। तो मेरे दोस्तों जल्दी से बता देंगे, जफरुल्ला जमाली जो थे कहां के थे? पाकिस्तानी थे। वही पाकिस्तान जिसको फीफा ने कर दिया है बाहर हो जा नालायक, ठीक है। चलिएगा, तो ये आप लोगों का वही फीफा है, वही आप लोगों का पाकिस्तान है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिएगा आगे बात करेंगे दोस्तों, अफगानिस्तान के साथ में भारत सबसे छोटा बॉर्डर शेयर करता है, पाकिस्तान बांग्लादेश के साथ में सबसे बड़ा करता है, और पाकिस्तान के साथ में गुजरात का ताल्लुकात है भारत के। और दोस्तों ईरान तेहरान सभी लोग जानते हैं। प्रकाश सिंह बादल ने कृषि कानूनों का विरोध करते हुए, प्रकाश सिंह बादल ने कृषि कानूनों का विरोध करते हुए अपना जो पद्म विभूषण है वो वापस कर दिया है। तो उनको पद्म विभूषण किस साल में मिला था ये बता देंगे, 2011, 13, 15 या फिर 17 में। आंसर कर दीजिएगा जल्दी से, ठीक है। तो आंसर क्या बनेगा फटाफट बता दो एक बार जल्दी से। तो उनको जो मेरे दोस्तों मिला था, अगर हम बात करेंगे तो 2015 में मिला था। 2011 में पद्म भूषण मिला था इरफान खान को, जिनका निधन हो गया है, ठीक है दोस्तों। आगे बात करेंगे वैश्विक जलवायु परिवर्तन सूचकांक में CCPI climate change performance index में भारत की रैंक क्या है? 9 है, 10 है, 11 है, 12 है। जल्दी से क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स में हिंट दो, चौथे नंबर पर स्वीडन है, ठीक है, और जो इकसठवां नंबर है सबसे लास्ट उस पे यूएसए है। तो बता दो भारत कौन से नंबर पर है? तो भारत की जो रैंक आएगी वो 10 आएगी, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स है आप लोगों का। दोस्तों सोलहवें प्रवासी भारतीय दिवस 2021 के लिए वेबसाइट का उद्घाटन किसने किया? तो ये जो प्रवासी भारतीय दिवस है 2 साल में एक बार मनाया जाता है। आंसर कर देंगे फटाफट से कि इसकी वेबसाइट को किसने लॉन्च किया था, ठीक है। आंसर करेंगे फटाफट से, वेबसाइट को लॉन्च करने वाला कौन था, जल्दी से। तो वेबसाइट को लॉन्च करने वाले थे वी मुरलीधरन। बहुत बढ़िया, वी मुरलीधरन जो कि हमारे विदेश मंत्री हैं। विदेश मंत्री एस जयशंकर हैं, केंद्रीय राज्य विदेश मंत्री वी मुरलीधरन। रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2020 का पुरस्कार अपने शहर the city and the sea के लिए किसने जीता? तो the city and the sea के लिए जो आपका मेरे दोस्तों क्या है, रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार को किसने जीता है? अमिताभ घोष, सचिन कुंडलकर, शशि थरूर या राजकमल झा? तो सिंपल सा आंसर है राजकमल झा ने इस बार रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेसी प्राइज। और दोस्तों इसको मार्क कर लीजिएगा, अति महत्वपूर्ण, ठीक है, अति महत्वपूर्ण आपको इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना है। जलवायु परिवर्तन सूचकांक 2021 में किस स्थान को नीचे का स्थान दिया गया है? तो अभी अभी हमने पढ़ा था, ये दिया गया है दोस्तों अमेरिका को सबसे नीचे का स्थान है। तो राजकमल झा है हमारे रविंद्रनाथ टैगोर वाले, ठीक है, the city and the sea, ठीक है, चलिएगा। उसके बाद है अगर हम बात करेंगे, अगला क्वेश्चन है आपका, गूगल पर भारत का सबसे अधिक खोजा जाने वाला शब्द कौन सा था 2020 में? तो 2020 में कौन सा शब्द सबसे ज्यादा खोजा गया गूगल पे? आज रात को 10 बजे होगी लंबी क्लास, तो 10 बजे आप लोग जुड़ना ना भूलें। 3 घंटे से 4 घंटे की क्लास है, 10 बजे शुरू होगी, 1-2 बजे तक आप लोगों की क्लास चलेगी और उस क्लास में आप लोगों को जुड़ना नहीं भूलना है। स्टैटिक जीके की क्लास है। ओके, तो दोस्तों यहां पर सबसे ज्यादा खोजा गया वर्ड क्या था? आईपीएल, आईपीएल, आईपीएल। कब होगा आईपीएल, ये सब चल रहा था 2020 में। दोस्तों यहां पर कोरोना को डर की वजह से नहीं खोज रहा था, किसी ने कह दिया था कि कोरोना खोजने पर ना कोरोना वायरस आ जाता है, तो लोगों ने खोजना बंद कर दिया था। ठीक है दोस्तों, अगर हम बात करेंगे, अब अगली खबर ये फैलनी चाहिए, जैसे कोरोना वायरस को कह रहे हैं कि हवा में है, तो अगला ये होना चाहिए कि कोरोना वायरस इंटरनेट में है। ठीक है, फिर देखो आप, मजा आ जाएगा। ठीक है, चलिएगा। उसके बाद अगर हम बात करेंगे तो इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे की थीम क्या थी आप लोगों की? तो united against corruption, united against corruption ये आप लोगों की थीम थी, याद रखिएगा। ठीक है, चलिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो कंप्यूटर साक्षरता दिवस आप लोगों का देखिएगा 2 तारीख को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 2 तारीख को मनाया जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, चलिएगा आगे चलते हैं फटाफट से दोस्तों। गुलामी के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस, तो जिस दिन भैया गुलामी से उन्मूलन हुआ, गुलामी से छुटकारा मिला, हमने कंप्यूटर सीख लिया, तो मतलब ये भी 2 तारीख को आता है। ठीक है, अबोलिशन ऑफ स्लेवरी ये भी आप लोगों का क्या है, 2 तारीख, 2 तारीख, 2 तारीख, इसको याद रखना है। लाइक वाइक कर दीजिएगा फटाफट से। ठीक है, चलिएगा दोस्तों, अगर हम बात करेंगे किस राज्य ने राज्य के कई सब्जी व्यापारियों को लाभ पहुंचाने के उद्देश्य से जगन्नाथ थोड़ू, जगन्नाथ थोड़ू योजना को शुरू किया है। जगन्नाथ थोड़ू योजना ये किसके लिए है? सब्जी व्यापारियों के लिए है। इसको थोड़ा सा आप लोगों ने ध्यान रखना है। तो जगन्नाथ थोड़ू, जगन्नाथ थोड़ू, जगन्नाथ थोड़ू बता दो जल्दी से एक बार। तो जगन्नाथ थोड़ू दोस्तों ये क्या है आप लोगों का? तो जगन्नाथ थोड़ू जो है आंध्र प्रदेश की है, सभी लोगों को मालूम है। ठीक है, आगे चलते हैं दोस्तों, किस राज्य सरकार ने महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए अरुणोदय योजना को शुरू किया है? तो वुमेन एम्पावरमेंट के लिए अरुणोदय योजना, आंसर कर दीजिएगा। ठीक है, अरुणोदय योजना तो बहुत बढ़िया है। अरुणोदय योजना बनेगी असम की। कहां की है? असम की योजना है अरुणोदय। ठीक है, चलिएगा आगे चलते हैं फटाफट से। तो यहां पर देखिएगा जल्दी से, अभी देखो जैसे मैं एक नाम लूंगा, हमारे जैसे आप लोगों से जान पहचान हो जाती है, तो ऐसे ही एक बहुत पुराने स्टूडेंट है दीपक, उनसे जान पहचान हो गई। अब वो है असम से। अभी मैं जैसे दीपक का नाम लूंगा तो फिर कौन आएगा? दोस्ती, दोस्ती आएगी फिर। ठीक है, चलिएगा, शायद अभी दोस्ती नहीं है। ओके, तो ये आप लोगों का जो है ध्यान से, तो ये असम है भैया, ध्यान रखेंगे अरुणोदय स्कीम। ओके, चलिए, हॉर्नबिल फेस्टिवल का इक्कीस संस्कर, इक्कीसवां संस्करण किस राज्य में मनाया गया? हॉर्नबिल फेस्टिवल का ठीक है, तो हॉर्नबिल फेस्टिवल का जल्दी से बता दीजिएगा फटाफट से। ओके ना, क्या पता दोस्ती हो यहीं पे। चलो जी आगे चलते हैं। तो हॉर्नबिल 1 से 10 दिसंबर तक मनाया जाता है दोस्तों, ठीक है। तो 1 से 10 दिसंबर तक मनाया जाता है। ये नागालैंड का है, याद रखेंगे, नागालैंड नागालैंड नागालैंड, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिएगा दोस्तों, बहरीन 2020 किसने जीती थी ग्रैंड प्रिक्स? बहरीन 2021 नहीं पूछ रहा, 2021 जीती है लुइस हैमिल्टन ने। आपको बताना है 2020 किसने जीती थी। जो बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2021 है वो जीती है लुइस ने, लेकिन 2020 किसने जीती थी ये बता दीजिएगा जल्दी से फटाफट से। चलिएगा, तो 2020 किसने जीती है? 2020 भी लुइस ने ही जीती थी, 2021 भी लुइस था, 2020 भी लुइस था। ओके चलिएगा दोस्तों आगे चलते हैं फटाफट से। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को किस वर्ष के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को किस वर्ष के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? ठीक है चलिएगा, बहुत बढ़िया, शानदार तरीके से बता रहे हैं, उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बासठ, तब तक ये राष्ट्रपति भी थे। ओके, नोट तिरसठ, इट्स बासठ। ओके चलो दोस्तों, किस देश ने हाल ही में भारत में बौद्धिक संपदा सहयोग के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो बौद्धिक संपदा के लिए तो मैंने आपको बता रखा है किसने किए हुए, यूएसए ने किए हुए हैं बौद्धिक संपदा के लिए। यूएसए, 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 बौद्धिक संपदा, ठीक है चलिएगा। उसके बाद है दोस्तों ध्यान से समझना है, भारत के मुख्य अतिथि के रूप में किसे आमंत्रित किया गया था बताओगे? 26 जनवरी को मुख्य अतिथि के रूप में किसे आमंत्रित किया गया था? ठीक है चलिए बता दो, तो किसको आमंत्रित किया गया था? बोरिस जॉनसन को। लेकिन बोरिस जॉनसन ने कह दी मैं नहीं आता भाई, ठीक है, ये दोबारा आ रहे थे, मतलब जैसी इनके आने की खबर होती है तभी कोरोना आ जाता है, ठीक है। तो ये दोस्तों बोरिस जॉनसन, इन्होंने मना कर दिया था, फिर आ रहे थे, फिर इनसे पहले कोरोना आ गया तो इन्होंने फिर मना कर दिया, ठीक है। उसके बाद सूरीनाम वाले थे तो सूरीनाम वालों ने भी मना कर दिया था, ठीक है। एक होमवर्क देता हूं आपको, आज तक 3 बार ऐसा हुआ है जब हमारे रिपब्लिक डे पर गेस्ट नहीं आए, तो वो 3 साल कौन-कौन से थे? एक मैं बता रहा हूं 2020, दो आप बताओगे, हालांकि मैंने तीनों बता रखे हैं सेशन में आपको, ठीक है। तो वो कौन से थे जिसमें हमारे चीफ गेस्ट नहीं आए, वो 3 साल बता दो, ठीक है। चलिएगा दोस्तों, लास्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, भारत में कितने रामसर साइट हैं? रामसर साइट कितने हैं? तो विश्व में दोस्तों आप लोगों के 2004, 2414 हैं और आपके भारत में 42 हैं, याद रखेंगे जो आप लोगों का था।
इसको लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे। लंबी क्लास रात को होगी, 5 बजे वाली क्लास भी आज होगी दोस्तों, 8 बजे वाली क्लास भी होगी, लेकिन शाम को 10 बजे मैराथन क्लास होगी। ये 5 बजे वाली क्लास में भी टेस्ट है आज, ठीक है। और दोस्तों ये 8 बजे वाली क्लास भी होगी और आप लोगों की 2 बजे ऐप पर भी होगी। तो GC10 कोड लगा करके आप चीजों को क्या कर लेंगे, चीजों में एनरोल कर लेंगे 2 बजे वाले सेशन में GC10 कोड लगा करके, ठीक है। तो बाकी सब छोटी क्लास थी आप लोगों की, रात को आपकी 10 बजे भी तैयार रहिएगा, आज काफी है। 2 बजे मिलेंगे, यस 2 बजे भी क्लास है आपकी, 2 बजे भी क्लास है आपकी दोस्तों, 5 बजे भी है, 3 बजे भी है आज बल्कि। और आप लोगों की जो आज क्लास है 2-3 बजे ऐप पर है और 5 बजे, 8 बजे और 10 बजे यूट्यूब पर है, ठीक है। तो रात को मिलते हैं, तब तक के लिए टाटा बाय बाय है, टेक केयर है, जय हिंद है दोस्तों, जय भारत है, अपना ख्याल रखिएगा। ये पीपीडीएफ आपको यहां पे मिल जाएगी lets crack CET exam channel पर, ठीक है। तो जय हिंद है, जय भारत दोस्तों।